हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब सेफ हैं, अच्छे हैं, मस्त हैं। आज की मेरी रेमेडी है, आपने थंबनेल भी देखा होगा कि आंखें जो कमज़ोर होती जा रही हैं, आंखों पर जो चश्मा लगा हुआ है, आंखों की रोशनी तेज करने के ऐसे घरेलू नुस्खे आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप। बिल्कुल इजी इजी स्टेप है, आप उसको आसानी से फॉलो कर सकते हैं। daily routine, हमें कब उठना बैठना है, सोना है, उठते ही हमें सबसे पहले क्या करना है, कितने घंटे काम करना है और क्या डाइट में लेना है। इससे आपको बहुत आराम मिलेगा और आपकी आंखों की रोशनी हंड्रेड परसेंट तेज होगी यदि आप उसे रूटीन में चालीस दिन तक कर लेंगे। आपको फ़र्क नज़र आएगा, आपका नंबर कम होता जाएगा। उसके लिए आपको मेरी video को पूरा देखना होगा, स्किप बिल्कुल नहीं करना। video थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, पसंद आए, सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट करें। और कमेंट करेंगे, कमेंट में आप ये बताइए मेरी video में क्या अच्छा लग रहा है क्या नहीं, जिससे आपको और अच्छी अच्छी video देखने को मिले। और लाइक करने से आपको पता ही है मोटिवेशन होता है और अच्छी अच्छी video आपको देखने को मिलेंगी, इम्प्रूव होंगी मेरी video दिन पर दिन। इसलिए कमेंट करके मुझे टॉपिक्स भी बताइए, जिससे आपको अलग अलग टॉपिक्स पर आपके पसंदीदा टॉपिक्स पर video देखने को मिले। स्टे होम स्टे सेफ। अच्छा, आपको जैसे चश्मा लग जाता है या वैसे भी है डार्क सर्कल होते जा रहे हैं या आईज़ में पफीनेस आ गई या रिंकल हो गए हैं, तो ऊपर मैं आई बटन में video दे रही हूँ, आप उसे जरूर चेकआउट कीजिए। बहुत ही अच्छी रेमेडीज़ हैं जो हंड्रेड परसेंट वर्क जरूर करेंगी, उसमें भी आपको बहुत आराम मिलेगा। ज़्यादा देर ना करते video को स्टार्ट करती हूँ। Let's get started. अच्छा, जब आप सब्सक्राइब करेंगे ना चैनल को, आपको बेल भी आपको नीचे नजर आएगी, इसको आपको ऑल पे सेट करना है, तभी मेरी सारी video की नोटिफिकेशन मिलेगी। आजकल सभी को चश्मे लगते जा रहे हैं, कोई एज की वो नहीं। पहले एज के अकॉर्डिंग ये था कि आईज वीक हो गई हैं तो चश्मा लग गया, लेकिन आजकल छोटे बड़े सभी को चश्मे लग गए हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले अपना daily routine चेंज करना है। सबसे पहले उठते ही क्या करना है, मैं तीन से चार काम आपको बता रही थी ना। सबसे पहले आपको बेड पे बैठे बैठे ही अपनी हथेलियों को आपस में रगड़ना है। जब हथेली गर्म हो जाए तो उसे अपनी आंखों पर रखना है। ये प्रोसीजर आपको चार से पाँच बार करना है ये चीज़, उससे आपको बहुत आराम मिलेगा। ये फर्स्ट स्टेप है। उसके बाद है सेकंड रेमेडी, मुंह की लार। मुंह की लार के आपको पता है कि बहुत ज़्यादा benefits हैं आपकी आंखों की रोशनी तेज करने में। आपको मुंह की लार को सुबह उठते ही आपको और कुछ नहीं करना, पानी वानी कुछ नहीं पीना है, हाथ में ले लें और काजल की तरह आंखों में लगाएं। जैसे छोटे बच्चे को काजल लगाते हैं ना, ऐसे लगाना है। और आईज़ के बीच में भी आई ड्रॉप की तरह आप इसे डाल सकते हैं। तो क्या करना है, थोड़ी देर आंखें बंद करके लेट जाना है, मतलब कम से कम थर्टी मिनट्स। उसके बाद आप उठेंगे तो आपको आईज़ को वॉश कर लेना है। थर्टी मिनट्स तो ज़रूर लेटें। और आपको आईज़ में इन्फेक्शन है तो आपको ये काम नहीं करना है, या बीमार है, बुखार है। और आपको इसके लिए रात को ब्रश जरूर करना है। ब्रश करेंगे तो आपका मुंह क्लीन हो जाएगा, जम्स नहीं होंगे, तो आईज़ में ज़्यादा अच्छा इफेक्ट देंगे। और यदि आपको फीवर है तो आपको ये प्रोसेस बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि इससे आपकी आईज़ में भी इन्फेक्शन हो सकता है। आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक करनी होनी चाहिए जब भी आपको मुंह की लार वाली रेमेडी करनी है। उसके बाद आपको उठते ही क्या करना है, आधा घंटा लेटने के बाद आपको मुंह में पानी भरना है। ये थर्ड स्टेप है।
मुंह में पानी भरें और आइज़ में छींटे लगाएं आठ से दस बार। आपको ये प्रोसीजर आपको जितना हो सके ना, मतलब पाँच से छः बार तो ज़रूरी करना है, आठ से दस बार जितना आपको टाइम मिले आपको ज़रूर करना है। इससे हमारी आई मसल स्ट्रॉन्ग होती है और आई मसल स्ट्रॉन्ग होंगी तो हमारी आंखों की रोशनी तेज होगी और चश्मे का नंबर नेचुरल ही कम होता चला जाएगा और आपकी आइज़ एकदम मतलब जो बेजान होती जा रही हैं चश्मे की वजह से, इन्फेक्शन हो गया है या पानी आता रहता है, सब बिल्कुल ठीक हो जाएगा ये रेमेडी आप करेंगे तो, मतलब आइज़ में छींटे लगाने वाली मसल स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी। उसके बाद आपको क्या करना है, आप लैपटॉप वगैरह पे जैसे काम करते हैं तो लैपटॉप पे काम करते टाइम आपको दो से तीन घंटे के बाद, यदि मतलब ऑफिस वगैरह में कर रहे हैं तो आपको सीट पे बैठे बैठे ही आइज़ क्लोज करके पाँच से सात मिनट मतलब लेट जाएं, रिलैक्स करें। आपको आंखों में बहुत आराम मिलेगा, उससे आपकी आंखों की रोशनी भी तेज होगी, आपका चिड़चिड़ापन चला जाएगा और आंखों पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा तो आपके चश्मे का नंबर भी इंक्रीज़ नहीं होगा। और यदि आप घर पर ही काम कर रहे हैं ऑनलाइन तो दो से तीन घंटे बाद तो आप ब्रेक दे ही सकते हैं। आपको उसमें क्या करना है, लेट जाना है, जो मैंने थंबनेल में भी दिखाया हुआ है। ये समझ लीजिए कि टेन मिनट्स तक आपको शवासन करना है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे छोड़ देना, अपने शरीर को ढीला छोड़ देना, आइज़ क्लोज कर लेनी है। टेन मिनट्स बाद आप उठेंगे तो आपको तीन घंटे जो आपने वर्क किया है ना, आपको उसकी थकान ही नहीं होगी और आइज़ भी आपकी एकदम फ्रेश हो जाएंगी और आपकी आई मसल वीक नहीं होगी। वीक नहीं होगी तो आपकी आइज़ भी ठीक रहेंगी। उसके बाद है eye exercise. Eye exercise में आपको आइज़ को ब्लिंक करना है। जी हाँ, आप ये करने के बाद आप आइज़ को ब्लिंक करें दस से पंद्रह बार और आइज़ को ब्लिंक करना है, खोल बंद करना है, eye exercise करनी है। eye exercise की और भी video मैं ऊपर डिटेल में आपको आई बटन में दे रही हूँ, आप उसे चेकआउट जरूर कीजिएगा। मैं डिटेल में video eye exercise पे बनाई हुई है। इससे आपकी आंखों की रोशनी भी तेज होगी। eye exercise में आपको दाएं देखना है, बाएं देखना है, ये एक्सरसाइज भी आपको साथ में ही करनी है। ब्लिंक करने की, खोल बंद करने की, ऊपर नीचे दाएं बाएं देखना, उसके लिए मैंने आपको लिंक ऊपर आई बटन में दे ही दिया है, उसे आप जरूर चेकआउट करें, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। उसके बाद आता है diet plan. आपको diet plan में डेली आपको क्या खाना है, ग्रीन वेजिटेबल्स तो खानी ही खानी है, हर एक कलर की वेजिटेबल को, एक वेजिटेबल को ऐड जरूर करें अपने डाइट में, और फ्रूट को भी। आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा और बॉडी भी आपकी स्ट्रोंग होगी। यदि आप मतलब ये daily routine अपनाएंगे ना, आपको आइज़ में क्या अपनी बॉडी में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा। आइज़ तो आपकी तेज़ होंगी ही होंगी और चश्मे का नंबर भी कम होता जाएगा। हर एक तरह का फ्रूट आप डेली खाएं, बच्चे को दें, बच्चे की आइज़ वीक हैं, वैसे आपको daily routine में ही आपको ये फॉलो करना चाहिए और आपको भी चश्मा लग गया है तो ज़रूर ही फॉलो करना चाहिए। हर एक तरह का फ्रूट, हर एक तरह की वेजिटेबल ज़रूर खाएं।
बहुत benefits मिलेंगे, क्योंकि हमारी बॉडी को बहुत ज़रूरत है विटामिन्स की, मिनरल्स की। तो आपको फ्रूट वेजिटेबल से ये सब चीज़ें मिलती हैं। या सोक किए हुए ड्राई फ्रूट भी आप तीन चार पीस ले सकते हैं। बादाम को सोक कर लें, यानी रात को पानी में भिगो दें और सुबह उनको छील कर खा लें। अखरोट भी भिगो सकते हैं, उनको तो छीलने की ज़रूरत है ही नहीं। आपको बादाम छीलने हैं, चार से पाँच बादाम खा लें, आपको बहुत आराम मिलेगा। विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर आपको सब तरह मिलेगा। यदि आप वेजिटेबल, फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स और दूध आप ज़रूर लें। आपको ये चीज़ें करनी है, आपको आपको हमें बहुत आराम मिलेगा। आपको दिन प्रतिदिन फ़र्क नज़र आने लगेगा। मेरी सारी रेमेडी आपको daily routine पूरा follow करना है, इसमें से ये नहीं होगा मैंने आपको daily routine बताया है, ये नहीं कि एक रेमेडी follow करनी है, ये आपको daily routine बताया है, ये आपको सारा follow करना है। आपको चालीस दिन में ही रिजल्ट मिलेंगे। video थोड़ी सी भी हेल्प लगी हो, पसंद आई हो, लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Stay home stay safe. Channel को आप सब्सक्राइब करेंगे ना तो आपको नीचे बेल नज़र आएगी छोटी सी, आपको उसे हिट करना है और उसे ऑल पे सेट करना है, जिससे मेरी सारी video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट video में। Bye bye, love you all, thanks for watching.